तो गाइस इसी के साथ हम चैप्टर के आखिरी और सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट पे आते हैं, जो है projectile motion on incline plane. ठीक है, तो यहाँ जो सिनेरियो है हमारा वो ऐसा है कुछ कि ये हमारा Inclined plane है, ठीक है, ये ये ऐसे Inclined plane है, ये हॉरिजॉन्टल से एंगल बना रहा है अल्फा, एंड इस Inclined plane पे हम एक पार्टिकल को रिलीज कर रहे हैं, प्रोजेक्ट कर रहे हैं at an angle of theta with respect to incline plane. ये जो थीटा है ना, ये Inclined plane से मेजर किया गया है। इससे इस पर हमने यू से छोड़ा तो ये कुछ ऐसे projectile motion करेगा, ठीक है, एंड यहाँ आके गिर जाएगा प्लेन पे। तो ये जो इनिशियल पॉइंट है इसको मैं ए बोल रहा हूँ, इसको मैं बी बोल रहा हूँ। तो यार मुझे क्या क्या निकालना है, मुझे यहाँ भी वही तीन चीज़ें निकालनी है, एक तो टाइम ऑफ फ्लाइट, एक मैक्सिमम हाइट और एक रेंज। तो इसमें टाइम ऑफ फ्लाइट तो आप समझ रहे होंगे क्या होगा, वो तो टाइम है कि कितना टाइम लगा ए से बी जाने में। अब इसकी मैक्सिमम हाइट कैसे मेजर करेंगे, इसकी हाइट यार हम तो प्लेन पे बैठ कर ऑब्जर्व करेंगे ना चीज़ को, तो हम प्लेन से देखेंगे कि हाइट कितनी बन रही है। तो प्लेन के रिस्पेक्ट में जो मैक्सिमम हाइट है ये हमें निकालनी है, ये है एच, एंड हमें रेंज निकालनी है, वो रेंज ये रही है आपकी आर। तो ए बी की लेंथ जो है ए बी लाइन की, वो आपकी हॉरिजॉन्टल रेंज हो गई। तो इस केस में हमें टी, एच और आर निकालना है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इस पर क्या लग रहा है इस पार्टिकल पे। तो एक बार पार्टिकल को हमने हवा में रिलीज़ कर दिया, उसके बाद उस पर सिर्फ और सिर्फ ग्रेविटी लग रहा है वर्टिकली डाउनवर्ड्स, ठीक है। तो यार यहाँ मैं मुझे कोऑर्डिनेट सिस्टम चूज़ करनी है जिससे मेरा कैलकुलेशन सबसे ईजी बने। तो मैं क्या करता हूँ, मैं कन्वेंशनली सबसे पहले एक्स हॉरिजॉन्टल मान लेता हूँ, वाई वर्टिकल मान लेता हूँ। अब अगर यहाँ आप देखो ना, तो जो भी आपकी मैक्सिमम हाइट है या आपकी हॉरिजॉन्टल रेंज है, ये कोई भी चीज़ वाई या एक्स पे लाई नहीं कर रही, ये किसी एंगल पे लाई कर रही है वाई या एक्स से। तो यहाँ हमारे कैलकुलेशन हमें गंदे होते हुए दिख रहे हैं, तो हम इस चीज़ को अवॉइड करेंगे। हम कैलकुलेशन ईजी रखना चाह रहे हैं, हम क्यों कॉम्प्लिकेट करें फालतू में। तो यहाँ हम ऐसा करेंगे, हम थोड़ी स्मार्टनेस यूज़ करेंगे और हम एक्स एक्सिस मान लेंगे अलॉन्ग द प्लेन और वाई एक्सिस मान लेंगे परपेंडिकुलर टू द प्लेन, ठीक है। तो जो हमारा हॉरिजॉन्टल रेंज है वो एक्स के अलॉन्ग आ गया एंड जो मैक्सिमम हाइट है वाई के अलॉन्ग आ गया। अब मैंने क्या करूँगा, मैंने इस चीज़ को हल्का सा रोटेट कर दिया और अब मैं इसको बनाने जा रहा हूँ। तो हुआ ये कि ये मैंने रोटेट कर दिया, तो समझ रहे हो, ये ये जो पूरा डायग्राम है इसको मैंने अल्फा रोटेट कर दिया क्लॉकवाइज, ऐसा समझ लो। तो ऐसा कुछ बन गया मेरा, ये Inclined plane अल्फा बना रहा है, इस पर यही मेरा मोशन हो रहा है प्रोजेक्टाइल का, एंड ये कुछ ऐसा बन रहा है, एंड इस पर ये यू स्पीड से छोड़ा गया है at an angle of theta, ठीक है। तो ये मेरी मैक्सिमम हाइट है एंड ये मेरी रेंज है जो इस पॉइंट से इस पॉइंट की है, ठीक है। अब मुझे ये पता है कि यार ये मेरा एक्स एक्सिस है एंड इसके नॉर्मल मेरा वाई एक्सिस है। तो अब देखो हमारी ग्रेविटी जो है ना वो लग रही थी वर्टिकली डाउनवर्ड, और अब हमने डायग्राम को अल्फा घुमा लिया तो अब हमारी ग्रेविटी लग रही है ऐसे at an angle of alpha, ठीक है। तो यहाँ हम क्या करेंगे, यहाँ हम थोड़ी स्मार्टनेस यूज़ करेंगे, ग्रेविटी के कंपोनेंट्स कर देंगे। तो यहाँ vertically downwards along Y axis लग रहा है जी कॉस अल्फा, ठीक है। एंड यहाँ वर्टिकली हॉरिजॉन्टली लेफ्ट साइड में लग रहा है जी साइन अल्फा, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, हम एक्स के अलोंग देख रहे हैं क्या क्या लग रहा है। एक्स के अलोंग जो यू है यानी you x है वो क्या है, you cos theta, ठीक है। एक्स के अलोंग जो यू का कंपोनेंट है वह you cos theta, and जो एक्सेलरेशन है एक्स के अलोंग वो है माइनस जी साइन अल्फा, ठीक है, क्योंकि लेफ्ट के अलोंग है। एंड वाई की बात करें हम, वाई की बात करें तो वाई में क्या है, यू वाई क्या है, u sine theta, and a क्या है, एक्सेलरेशन अलोंग वाई, ये है माइनस जी कॉस अल्फा, ठीक है। तो अब देखो ये इस चीज़ में भी मैंने जैसे पहले आपको बोला कि इसमें x के अलोंग कोई ऑब्स्ट्रक्शन नहीं है, इसमें जो भी ऑब्स्ट्रक्शन है y के अलोंग है। ये जो, जो Inclined plane पे पार्टिकल टकरा रहा है वो इसलिए टकरा रहा है क्योंकि वो y axis, क्योंकि वो y के अलोंग ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट कर रहा है आपका Inclined plane. तो यहाँ भी हम क्या करेंगे, ये जो यहाँ जो डायरेक्शन हमारा टाइम ऑफ फ्लाइट को गवर्न कर रहा है वो अगेन y direction है, ठीक है। तो यहाँ हम क्या कर लेंगे, टाइम ऑफ फ्लाइट क्या हम क्या कर लेंगे इसमें यूज, हम इसमें यूज़ कर लेंगे time of flight is equal to वही जो हम वहाँ करते थे two u by g, but यहाँ जो है ना, यहाँ हमारा यू की जगह आएगा यू वाई एंड जी की जगह आएगा जी वाई, ठीक है। तो ये हमारा बन जाएगा two times of u sine theta divided by ये आएगा जी कॉस अल्फा। तो हमारा जो टाइम ऑफ फ्लाइट है Inclined plane पे उसकी वैल्यू आती है two u sine theta divide by g cos alpha. तो ये रिजल्ट आप याद रख लेना, या फिर इस बस इतना याद रख लो कि टाइम होता है two u y by g y, two u by g से डिराइव किया है हमने, एंड यहाँ हमने यू वाई जी वाई देख लिया, ठीक है।
तो ये हो गया हमारा टाइम ऑफ फ्लाइट। इसके बाद हम आते हैं मैक्सिमम हाइट पे। तो मैक्सिमम हाइट पे देखो, मैक्सिमम हाइट पे भी हम वाई की बात कर रहे हैं, एक्स की बात तो हो नहीं रही, जो भी मैक्सिमम हाइट है वाई के अलोंग है। तो यहाँ सेम चीज़ होगी। यहाँ हम क्या करेंगे, हम, हमने वहाँ क्या देखा था, आ, जो नॉर्मल ऑब्लिक projectile motion था उसमें क्या हो रहा था, उसमें मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला क्या था, U square sine square theta by two G. अगर आपको याद हो तो U square sine square theta by two G ये फॉर्मूला था। और यहाँ U square sine square theta कहाँ से आ रहा था, ये यू वाई स्क्वायर से आ रहा था, ये था U Y square by two G, ठीक है। तो ये सेम चीज़ हम यहाँ कर सकते हैं। यहाँ हम क्या बोल देंगे, यहाँ हम बोल देंगे कि जी की जगह यहाँ पे जी डैश है और जी डैश की वैल्यू है जी वाई के बराबर। तो यहाँ मैं इस चीज़ को ट्रांसफॉर्म कर सकता हूँ U Y square by two G Y में। अब मुझे क्या पता है कि, अब मुझे क्या पता है कि मेरा जो यू वाई है वो क्या है, you sine theta, ये तो मान लिया। और जो मेरा यू, मेरा जो जी वाई है वो क्या है, जी कॉस अल्फा, ठीक है। तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ इसको, यहाँ से मैं लिख सकता हूँ U square sine square theta divided by two G cos alpha. यहाँ से हमारा आ गया मैक्सिमम हाइट का formula U square sine square theta by two G cos alpha, ठीक है। तो I hope आपको ये चीज़ क्लियर है, इसमें कुछ अलग नहीं किया हमने, बस यही U Y square by two G का फॉर्मूला यूज़ कर लिया एंड यहाँ हमने जी वाई ले लिया, तो जी वाई की वैल्यू आ गई, अ, जी कॉस अल्फा, ठीक है। तो ये हो गया मैक्सिमम हाइट। इसके बाद आता है हॉरिजॉन्टल रेंज। अब यहाँ वापस हम एक्स का यूज़ करेंगे। यहाँ क्या है, हॉरिजॉन्टल रेंज कुछ ऐसी बनेगी, इसका मोशन कुछ ऐसा बनेगा, ठीक है। तो यहाँ वाई के अलोंग तो लग ही रहा है जी वाई, सिमिलरली एक्स पे लग रहा है जी एक्स, एंड एक्स भी कुछ इनिशियल वेलोसिटी भी है वो you x के बराबर। तो यहाँ हम क्या करेंगे, हॉरिजॉन्टल रेंज में हमें टाइम ऑफ फ्लाइट पता है, ठीक है, हमें टाइम ऑफ फ्लाइट पता है, तो हम एक्स की जो रेंज है उसमें लगाएंगे सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन, जो होता है S is equal to U T plus half A T square. यहाँ पे, अ, ये जो रेंज है इसको हम आर बोल देंगे। यू हमारा जो you x था वो है, वो क्या था, U cos theta into time of flight कितना था, टाइम ऑफ फ्लाइट कितना था, two U sine theta by G cos alpha, ठीक है। टाइम ऑफ फ्लाइट की वैल्यू ये थी two U sine theta by G cos alpha, तो ये हमने टाइम डाल दिया प्लस हाफ, अब ए क्या था, minus G cos, minus G sine alpha था, ये था आपका माइनस जी साइन अल्फा। यहाँ से देखो माइनस, ये जी साइन अल्फा लग रहा है नेगेटिव में, तो माइनस जी साइन अल्फा, ठीक है। और टी की वैल्यू वही two U sine theta by G cos alpha, इसका होल स्क्वायर। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ से आपको मिलेगा Two u square by g में कॉमन ले रहा हूँ, ठीक है, two u square by g में कॉमन ले रहा हूँ, तो यहाँ से मेरा बचेगा cos theta sine theta divided by cos alpha minus minus one by two times of one by two times of नहीं सॉरी ये टू जो है इसका स्क्वायर है तो फोर बन जाएगा, फोर टू से कट जाएगा तो वन बाई टू नहीं बचेगा। तो जब मैं इसको सिंप्लीफाई करूँगा तो यहाँ से मेरा बचेगा ये टू, ये टू कट गया, यहाँ ऊपर टू बच गया, आ, ये जी स्क्वायर जी कट गया, यहाँ नीचे जी बच गया एंड यू स्क्वायर आ गया। तो उन सबको हटा के एंड में बनेगा sine alpha sine square theta divided by cos square alpha, ये आएगा। यहाँ से मैं वापस इसको थोड़ा और चीज़ें कॉमन लूँगा बाहर, तो मेरा आएगा two u square by g into sine theta divided by cos alpha, ये वापस कॉमन ले लिया। यहाँ मेरा बचा cos theta minus sine alpha sine theta divide by cos alpha, ठीक है। तो जब हम इसको लेंगे कॉमन, मैं नेक्स्ट स्लाइड पर लिख रहा हूँ, two u square by g into sine theta by cos alpha and then यहाँ हम डिनोमिनेटर कॉमन ले लेंगे तो आएगा cos theta cos alpha minus sine sine theta sine alpha, sine theta sine alpha and उसके बाद नीचे कॉस अल्फा। अब अगर आपको फॉर्मूला याद हो तो ये जो cos theta cos alpha minus sine theta sine alpha, ये फॉर्मूला होता है cos of theta plus alpha का। तो यहाँ से हमारा आ जाएगा two u square by g into sine theta into cos of theta plus alpha divided by cos square alpha. ये जो है आपका हॉरिजॉन्टल रेंज आ गया। तो ये रेंज बनेगी प्रोजेक्टाइल की Inclined plane पे। इसी के साथ आपका Inclined plane प्रोजेक्टाइल वाला पोर्शन खत्म होता है।